आईए आज आपको हम राची लोहरदगा रेलवे खंड का एक मुख्या स्टेशन और बोड़ा स्टेशन का बाधल स्टेशी को दिखा रही दी इस स्टेशन में पीने के पानी के लिए प्लेटफॉर्म में छे स्थान बना हुआ है लेकिन उसमें नल लगा हुआ नहीं है प्लेटफॉर्म के अंदर एक चपाकल बना हुआ है वो भी बरसों से खराब पड़ा हुआ है या त्री स्विधा के नाम पर कोई स्विधा नहीं है लोग महीला बच्चे पीने के पानी के लिए ब्याकूंग हो जाते है यह जो चपाकल है चपाकल से पानी निकलता है ना यह न से पानी निकलता है इदर भी नले पूब भी खराब गग जाए अगर लग जाएगा तो अमलों को अराम हो जाएगा पानी पीने अमलों को बोलों कि कर अरी निकलता है अरी कर भी परसाद में हो जाएगा सर्थ से जाएगा जाता है अगना पीचे लिकलता है अरे पानी ना पूला बनुआ है अना दिकड़ों कि आज़गा है यह रेल्वे अधिकारियों का ध्यान ही नहीं है, अगर ध्यान होता, तो नल लगवा दिया होता, जहां पर पानी बहता, कम से कम चपाकल ही ठीक करवा देता, मैं आप लोगों से अनुरोद करती हूँ कि रेल अधिकारियों पर दबाव डाले और यात्रियों को पीने का पानी की बेवस्था हो जाए मैं प्रियसिला बेशरा राची जहारखन से इंडिया अनहट की हूँ